हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही जल्दी बनने वाले hakka noodles की रेसिपी, जो कि बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक बर्तन के अंदर डेढ़ से दो लीटर पानी डाला है। अब इस पानी को हम अच्छे से गर्म होने के बाद उबाल लेंगे। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा एक तिहाई चम्मच करीब नमक डालेंगे और एक टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल डालेंगे और पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे। दोस्तों, जब तक पानी गर्म हो रहा है, आइए तब तक इसके लिए सब्जियाँ काट लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको एक बहुत ही अच्छी किचन टिप देती हूँ। मैंने यहाँ पे बेल पेपर्स को क्लीन रैप के अंदर रैप कर रखा है, जिसके अंदर ये 15 से 20 दिन तक भी फ्रिज में ख़राब नहीं होती है। ये बहुत ही महँगी होती है, इसलिए हमारे के ये बिल्कुल भी ख़राब ना हो, इसलिए हम इसको क्लीन रैप के अंदर रैप करते हैं तो 15 से 20 दिन तक ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगी। यहाँ पे मेरे पास रेड कलर के, येलो कलर के और ग्रीन कलर की तीनों ही बेल पेपर्स हैं, जिसको हम पतली पतली और लंबी फाकों में काट लेंगे। दोस्तों, इनका स्वाद हमारी hakka noodles के अंदर बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके पास ये कलर्ड बेल पेपर नहीं भी है तो आप सिर्फ ग्रीन वाली बेल पेपर पर डाल सकते हैं, उसका भी स्वाद हक्का नूडल के अंदर बहुत ही अच्छा आता है। दोस्तों, यहाँ मैंने तीनों ही पेपर्स को आधा आधा लिया है, जो कि मैंने पूरी नहीं काटी है। अब हम यहाँ पे एक प्याज को भी इसी तरीके से पतली पतली स्लाइसेस में काट लेंगे और इसको अच्छे से खोल के इसके लच्छे से बना लेंगे। दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक लाल वाली सूखी वाली लाल मिर्च ली है, जिसको हम छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे। इसका भी hakka noodles के अंदर फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। दोस्तों, यहाँ पे मैं पत्ता गोभी और गाजर काटना भूल गई हूँ, तो प्लीज़ आप बिल्कुल मत भूलिएगा। ये देखिए दोस्तों, हमारा यहाँ पे पानी बिल्कुल बढ़िया तरीके से उबल चुका है। अब इसके अंदर हम hakka noodles डाल देंगे। दोस्तों, हमारे को इन hakka noodles को सिर्फ 70% तक ही उबालना है, ज़्यादा नहीं उबालना है, क्योंकि अगर हम इसको ज़्यादा उबाल देंगे तो सब्जियों के साथ जब हम इनको भूनेंगे तो ये बिल्कुल चूरा बन सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, पानी में डालने के बाद एक बार तो ऐसा लगता है जैसे पानी बिल्कुल ठंडा हो गया हो। उसके बाद इसके अंदर वापस से उबाल आया है। अब इसको हम धीरे-धीरे हिलाएंगे और इसके अंदर के सारी जो गांठें हैं वो पूरी तरीके से खोल देंगे। और जब ये थोड़ा सा स्मूथ होने लगे उसके बाद हम इसको 70% तक उबलने देंगे। दोस्तों, हमारे को नूडल्स को उबालते हुए लगभग 6-7 मिनट हो चुके हैं। जैसे कि आप देख चुके हैं कि यहाँ पे नूडल्स जो हैं थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब ये हम यहाँ पे गैस बंद कर देंगे और इस बर्तन के ऊपर प्लेट ढक देंगे और इसको 5 मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे ताकि भाप के अंदर ये अपने आप ही सॉफ्ट हो जाएंगे। दोस्तों, मुझे नूडल के इस बर्तन के ऊपर 5 मिनट प्लेट रखे हुए हो गए थे। जैसे कि अब आप देख रहे हैं कि हमारे यहाँ पे नूडल्स बिल्कुल बढ़िया तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं और परफेक्ट कुक हो चुके हैं, ना ही ज़्यादा उबले हैं ना ही कच्चे रहे हैं। अब हम इन नूडल के अंदर से गर्म पानी निकाल देंगे और इसको ठंडे पानी से 3-4 बार बिल्कुल बढ़िया तरीके से धो लेंगे ताकि नूडल के अंदर जो कसैलापन होता है वो पूरी तरीके से निकल जाए। इससे नूडल्स आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे और बिल्कुल बाजार की तरह जैसे वो चाउमीन वालों के बिल्कुल खिले-खिले रहते हैं उसी तरीके से ये नूडल्स बने रहेंगे।
ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे नूडल्स को तीन चार बार बिल्कुल बढ़िया तरीके से धो लिया है। अब इसके अंदर हम एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे और इसको अच्छे से नूडल्स के साथ मिक्स कर देंगे। इससे नूडल के अंदर चिकनाहट आएगी और ये आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे और बाजार की तरह बिल्कुल खिले खिले रहेंगे। आइए दोस्तों, अब हम हक्का नूडल बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पतले तले की कढ़ाई लेंगे और इसके अंदर दो बड़े चम्मच भर के अच्छे से रिफाइंड ऑयल डालेंगे। अब हम यहाँ पे तेल को गर्म होने देंगे और तेल के हल्के से गर्म हो जाने के बाद इसके अंदर एक चम्मच बारीक कटे हुई अदरक और एक चम्मच बारीक कटे हुई लहसुन डालेंगे। अब इसके अंदर हम हमने जो सूखी लाल मिर्च काटी थी वो इसके अंदर डाल देंगे और तेल के अंदर एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। दोस्तों, एक से दो मिनट बाद हमारे यहाँ पे अदरक और लहसुन थोड़ा सा भुन चुके हैं। अब इसके अंदर हमने जो प्याज काटी थी वो इसके अंदर डाल देंगे और इसको हल्का सा भून लेंगे। दोस्तों, अब आप यहाँ पे सोचेंगे मैंने स्पेशली पतले तले की कढ़ाई क्यों बोला है, क्योंकि अगर पतली तली की कढ़ाई होगी तो नूडल्स बिल्कुल बढ़िया तरीके से सिक जाएंगे। दोस्तों, बाजार वाले जो चाउमीन वाले होते हैं उनकी गैस की आंच बहुत ही ज़्यादा तेज़ होती है, जिससे उनके नूडल्स बिल्कुल बढ़िया तरीके से पक जाते हैं। अगर आपके पास पतली तली की कढ़ाई नहीं है तो आप इसको नॉनस्टिक में भी बना सकते हैं। अब इसके अंदर हम एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और जो हमने बेल पेपर्स काट के रखी थी वो इसके अंदर डाल देंगे और इसको एक से दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं पत्ता गोभी काटना भूल गई थी, तो आप यहाँ पे बारीक बारीक पत्ता गोभी काट के इसके अंदर डाल सकते हैं, उसका भी फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। ये देखिए दोस्तों, मुझे यहाँ पे सब्जियों को भूनते हुए लगभग तीन से चार मिनट हमको हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम सॉसेस डालना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम इसके अंदर दो बड़े चम्मच ग्रीन चिली सॉस डालेंगे। अब इसके अंदर हम डेढ़ बड़ा चम्मच रेड चिली सॉस डालेंगे। दोस्तों, क्योंकि हमारे यहाँ पे तो बनता ही रहता है, इसलिए हमने यहाँ पे बॉटल से ही डाल दिया है। इसलिए मैं आपको इसकी बिल्कुल परफेक्ट क्वांटिटी बताऊंगी, जिससे आपकी जो नूडल्स हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। दोस्तों, हमने यहाँ पे सब्जियों के साथ सॉस को थोड़ा सा भून लिया है। इससे सॉस थोड़ी सी भुन जाएगी तो इसका फ्लेवर अच्छा हो जाएगा और सब्जियों के अंदर भी इसका फ्लेवर बिल्कुल बढ़िया तरीके से आ जाएगा। अब इसके अंदर हमने जो नूडल्स उबाल के रखे थे वो इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे नूडल्स अभी भी खिले खिले हैं, जबकि हम इसको उबालने के आधे घंटे बाद बना रहे हैं। अब इसके अंदर हम एक बड़ा चम्मच सोया सॉस डालेंगे और एक बड़ा चम्मच ही सिरका डालेंगे। अब इसके अंदर हमने एक पैकेट जो है hakka noodles का मसाला डाला है, जो कि चिंग्स का है। इसका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आता है। अब इसके अंदर हम एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। दोस्तों, क्योंकि सारी सॉसेस के अंदर पहले से ही नमक होता है और इस मसाले में भी नमक होता है, इसीलिए नमक थोड़ा सा कम ही डालिएगा। अब हम नूडल्स के अंदर सारे मसाले को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको पलटते हुए नूडल्स को तेज़ आंच पे अच्छे से भून लेंगे।
दोस्तों, हमारे को यहाँ पे नूडल्स को बिल्कुल भी अकेला नहीं छोड़ना है और इसका पलटा लगातार चलाते रहना है और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए भूनते जाना है। इससे नूडल्स के ऊपर की स्किन अच्छे से सिक जाएगी और इनका स्वाद भी बहुत ही अच्छा हो जाएगा। दोस्तों, हमारे को यहाँ पे नूडल्स को सेकते हुए लगभग 10 मिनट हो चुके हैं। नूडल बिल्कुल बढ़िया तरीके से सिक चुके हैं। अब हम यहाँ पे गैस बंद कर देंगे। दोस्तों, मैंने अपने इस चैनल के ऊपर ब्रेड पॉकेट की Hakka Noodles की बहुत ही टेस्टी रेसिपी डाल रखी है, आप उसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा।
ये बहुत ही अच्छा पार्टी स्नैक है, आपको भी बहुत ही पसंद आएगा।
ये देखिए दोस्तों, हमारे यहाँ पे नूडल्स बिल्कुल बढ़िया तरीके से बन चुके हैं और इसका टेस्ट भी बहुत ज़बरदस्त आया है। आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके Hakka Noodles कैसे बने। दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों, आपसे फिर मिलती हूँ एक नई टेस्टी इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ।